नमस्कार दोस्तों, देखिए निफ्टी ने आज क्लोजिंग दिया है 150 पॉइंट बढ़त के साथ। और बैंक निफ्टी की बात करते हैं हम लोग तो बैंक निफ्टी दो सौ छियासी पॉइंट बढ़त के साथ यहाँ पर क्लोजिंग दिया है। एक टाइम पे बैंक निफ्टी लगभग 800-900 पॉइंट गिरावट में थी। और अगर हम लोग बैंक निफ्टी का हाई लो देखते हैं तो बैंक निफ्टी ने यहाँ पर हाई बनाया था तैंतीस हज़ार दो सौ तिरसठ का और लो बनाया था बत्तीस हज़ार एक सौ पचपन का। तो लगभग यहाँ पर थाउजेंड पॉइंट का मूवमेंट हमें बैंक निफ्टी में देखने को मिला। हम लोग बैंक निफ्टी में ऑप्शन सेलिंग करते हैं, इसीलिए हम लोग बैंक निफ्टी की बात ज़्यादा करते हैं, ठीक है। लेकिन इंडिया विक्स की बात करते हैं तो इंडिया विक्स अट्ठाईस पे चल रहा है और ये आज दो परसेंट गिरा हुआ था, तो मैंने ऑप्शन सेलिंग किया था। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि कौन सा ऑप्शन सेल मैंने किया था। सुबह के टाइम पे मार्केट में जो गिरावट का सिग्नल दिया था मेरे सेटअप ने यहाँ पर, तो मैंने कॉल ऑप्शन सेल किया था और एक कॉल ऑप्शन में मैंने प्रॉफिट बुक कर लिया। उसके बाद फिर से मैंने दूसरा कॉल ऑप्शन सेल किया, लेकिन मुझे लगा कि यहाँ पर मार्केट और नीचे आएगा, तो उसके बाद बैंक निफ्टी ने यहाँ पर बाई सिग्नल दे दिया मेरे सेटअप ने। और इसका मैंने स्क्रीनशॉट अपने टेलीग्राम चैनल पर भी डाला था, जो कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मेरे सेटअप ने बाई सिग्नल दिया था जब बैंक निफ्टी चल रही थी बत्तीस हज़ार छः सौ के आसपास, उस टाइम पे मैंने स्क्रीनशॉट डाला था। उसके बाद बैंक निफ्टी ने यहाँ पर जो हाई मारा वो मारा इसने तैंतीस हज़ार दो सौ अंठावन का, लगभग यहाँ पर चार सौ छः सौ पॉइंट के आसपास का मूवमेंट यहाँ से दिखाया, जहाँ पर मेरा सेटअप ने बाई सिग्नल ने दिया था। वहाँ से लगभग 600 पॉइंट का मूवमेंट हमें अप साइड में देखने को मिला और मेरे कॉल साइड का एसएल हिट हो गया, जिसमें मुझे लॉस हुआ। तो जब मेरे सेटअप ने बाई सिग्नल दिया तो मैंने इसको कट नहीं किया, ये पोजीशन जो मेरी कॉल ऑप्शन सेल थी तो उसको कट नहीं किया, एक और मैंने पुट ऑप्शन सेल कर दिया, कट नहीं किया तो तुरंत यहाँ पर मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया, ठीक है। स्टॉप लॉस हिट जब हुआ तो उसके बाद मैंने एक पुट ऑप्शन सेल कर दिया, मुझे लगा कि यहाँ तक तो मार्केट को जाना ही जाना है, ठीक है। अगर आपको भी मेरा सेटअप चाहिए और मैं कैसे ऑप्शन सेलिंग करता हूँ तो मुझे WhatsApp करिए, डिस्क्रिप्शन में मेरा WhatsApp नंबर लगा हुआ है, ठीक है। कॉल मत करिए प्लीज़ आप लोग, क्योंकि बहुत सारे कॉल आने लगेंगे, मैं परेशान हो जाऊँगा। आप लोग को जो भी करना है WhatsApp करिए, WhatsApp पे आप डिटेल ले सकते हैं। तो चलिए हम अपनी पोजीशन में चलते हैं और देखते हैं अपनी आज की पोजीशन। तो यहाँ पर टोटल पीएनएल की बात करते हैं तो 450 का मुझे यहाँ पर प्रॉफिट जनरेट हुआ है। ये कॉल साइड का मैंने स्टॉप लॉस थोड़ा सा ट्रेल कर दिया था, इसलिए यहाँ पर कॉल में मुझे लॉस ज़्यादा हो गया।
कोई बात नहीं है। तो पहला ट्रेड था मेरा, मैंने कॉल ऑप्शन सेल किया था, चौंतीस हज़ार नौ सौ की कॉल ऑप्शन मैंने सेल किया था, जिसको मैंने सेल किया था साठ रुपये में और इसको मैंने बुक कर लिया चालीस रुपये में और फाइव हंड्रेड के आसपास का मुझे इसमें प्रॉफिट जनरेट हुआ है पाँच सौ रुपये का, ठीक है। दूसरा फिर से मैंने कॉल ऑप्शन सेल किया, कॉल ऑप्शन सेल किया मैंने कौन सा, चौंतीस हज़ार पाँच सौ की कॉल ऑप्शन, इसको मैंने साठ रुपये पे सेल किया था और इसको मैंने बाई कर लिया चौरासी रुपये पे। इसका मैंने पहले अस्सी रुपये का स्टॉप लॉस लगाया था, फिर बाद में चार पॉइंट मैंने इसको और बढ़ा दिया, नहीं तो मुझे वहाँ पर सौ रुपये और ऐड हुए मिलते, तो इसमें मुझे छः सौ रुपये का लॉस हो गया। स्टॉप लॉस हिट हुआ तो छः सौ रुपये का मुझे इसमें लॉस हुआ। उसके बाद फिर मैंने एक पुट ऑप्शन सेल किया, क्योंकि मैं एक ही लॉट में काम करता हूँ और उतना ही फंड रखता हूँ, ठीक है। तो चार सौ का, तीस हज़ार चार सौ का पुट ऑप्शन मैंने सेल किया और इसको मैंने सेल किया था बासठ रुपये पे, ठीक है। बासठ रुपये पे मैंने इसको सेल किया था और चालीस रुपये पे मैंने इसको बाई कर लिया। हालांकि इसने क्लोजिंग दिया है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सत्ताईस रुपये पे, लेकिन मैं ग्रीन में आ गया और ग्रीन में क्लोजिंग करने की कोशिश करता हूँ मैं कि हर दिन मेरा ग्रीन में क्लोज़ हो और या तो लॉस हो मेरा तो बहुत छोटा मोटा हो, ठीक है। आप लोग देखते भी हैं कि मेरा पाँच सौ, चार सौ, छः सौ इतना ही लॉस होता है और प्रॉफिट बारह सौ, तेरह सौ, पंद्रह सौ के आसपास का मैं करता हूँ। तो इसमें मुझे लॉस जो हुआ, बासठ पे मैंने इसको सेल किया और चालीस पे मैंने इसको बाई कर लिया, तो पाँच सौ पचास रुपये मुझे इसमें प्रॉफिट का जनरेट हुआ, पाँच सौ पचास रुपये उसमें मुझे प्रॉफिट हुआ। इसमें मेरा बीस रुपये का स्टॉप लॉस था, फिर बाद में मैंने इसको चौबीस रुपये का स्टॉप लॉस कर दिया, नहीं तो इसमें मुझे सौ रुपये और मतलब टोटल पाँच सौ पचास रुपये का मुझे इसमें प्रॉफिट होता आज के दिन। तो ऑप्शन सेलिंग में ऐसा ही होता है, कम मिलता है लेकिन रोज़ मिलता है। अभी इंडिया विक्स हाई है इसलिए थोड़ा सा प्रॉफिट कम हो रहा है, नहीं तो पंद्रह सौ, सत्रह सौ, दो हज़ार के आसपास तक का एक एक लॉट में मैं प्रॉफिट जनरेट कर लेता हूँ, ठीक है। Thank you.